हेलो हाई वार्ट्सथ वुलकम बैक टू आवर सायनल किसे दोस्ते आर आप सभी लोगोफ आप से ठीक होंगे फिट एंट फाइन होंगे अपने लाइफ और दिनों को इंजोय कर रहे होंगे और फूल मस्ति कर रहे होंगे अभी लॉकडाउन के टाइम पर और ज़रूरत मन को को help कर रहे होंगे अगर आपके पास कुछ है तो जरूर से help करना है क्योंकि अगर आप किसी को help करोगे तो उपर वाला जरूर आपका help करेगा तो दोस्तों आप सभी को स्वागते आज के एक और ब्राइन न्य वीडियो में आज नहां हम बहुती इंट्रेस्टिंग वीडियो को रियार्ट करने जा रहे हैं मुझे पता है आपको इस वीडियो को देखकर बहुत ज्यादा मजा आने बाला है तो टोड़े ऑर गएंगट रियाक्ट अन 10 ऐसे कंट्री जिस पर कभजा करना मुम्किन ही नहीं ना मुंकिन है तो दूस्तों यह जानने का मोगा मिलेगा कि इंडिया को कब्जा करना कितना मुस्किल always । और हमने नमर पर पड़ता है जिसमें नामगीं कबदा करने में तो सब पहले मैं अपना इंट्रो देता हूं मेरा नाम सागर और मैं नेपाल छे हूं अभी तक आपने हमार इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक किजिए अगर आप अमया चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए साथ ही बेल आइकन को जरूर है और लिंक में डिजिशन में डाल दिया हुआ है फॉलो कर लेना और अगला रियाक्शन आप किस पर देखना चाहते हो या मेरे से बात करना चाहते हो मेरे को कुछ सजेस्ट करना चाहते हो वहाँ पर लिंक भी बेज सकते हो तो चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं खेलो दोस्तों दुनिया में कुछ देश बहुत कमजोर हैं उन पर जब भी किसी देश का जीचा है हमला करके कबजा कर सकता है लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे भी देश हैं जिन पर हमला करने में बड़े बड़े देशों को भी सोचना पड़ता है और फिर भी अगर उन पर को हेलो दोस्तों मैं हूँ मुहम्मद काशिफ आप देख रहे हैं अलफा फैट्स आईए जनतें दुनिया के 10 ऐसे देशों के बारे में जिन्हें जीतना लगभग नावम्किन है इरान का पूरा नाम है रिपब्लिक आफ इरान साओधी अरब टर्की और अमेरिका जैसे ताकतवर और एक जूट दुश्मन देश होने के बावजूद इरान पर वर्ड वार्ड टू के बास से कोई भी देश हमला नहीं कर सका है इरान के मिलिटरी में हैं लगभग पांच लाग सैनिक, 1658 टैंक्स, 137 फाइटर प्लेंस, एक बड़े युद में लड़ने और खुद को दुश्मन से बचाने के लिए ये सब काफी है लेकिन इस से जादा तक दूसरे देशों के पास है, तब भी इस देश में गुसना इसके पहाड़ी इलाकों की वज़े से काफी मुश्किल है इरान की गवर्मेंट के पास बहुत से अंडर ग्राउंड मिलिटरी बेसिस का नेटवर्ग है जो इरान के लगबग हर शेहर के 500 मीटर नीचे बना हुआ है दुनिया के सबसे खुबसूरत देशों में से एक आस्ट्रेलिया को भी जीतना नामुकिन है कैसे आए जानते हैं इसकी वज़े इसकी आर्मी नहीं बलकि इसकी जौगरफी है आस्ट्रेलिया से जीतने लाइक और ताकतवर देश उसके आस पास कोई है ही नहीं उसके पास के ताकतवर देश है चाइना, इंडिया, जापान जो औल रेड़ी आउस्ट्रेलिया से हजरों कि लो मिटर दूर है जापान आस्ट्रेलिया से 11.000 कि लो मिटर की दूरी पर है और बीच में है समुद्र जो देश आस्ट्रेलिया के पास है वो इतने ताकत वर नहीं कि उससे जीट सके इसके अलावा अगर कोई देश आस्ट्रेलिया पर हमला कर भी दे तो वो खुद को ही मुसीबत में डाल लेगा क्योंकि आस्ट्रेलिया की 98% पॉपिलेशन समुद्र के किनारे बने शेहरों में ही रहती है और बीच का आस्ट्रेलिया एकदम खाली पड़ा है जो की हजारों किलومीटर कर रेगिस्तान और जंगलों वाला इलाका है इसमें कहां कहां पर आस्ट्रेलिया नार्मी बे से ये कोई नहीं जानता और World War 2 के दोरान जापान ने आस्ट्रेलिया पर कबज़ा करने के लिए हमला किया भी था लेकिन इन्ही कुछ रीजन्स की वज़े से जापानियों को अपना इरादा बदलना पड़ा अगर आप जानना चाहते हैं कि रशिया से जीतना कितना कटिन है तो आप अपने वक्त के दुनिया के सबसे ताकतवर लोग यानी नेपोलियन और हिटलर से पूछ सकते हैं लेकिन इसके लिए पूछ तो रशिया ही है बाई नेपोलियन और हिटलर ने अपनी बेहदी ताकतवर आर्मी के साथ रशिया पर कबज़ा करना चाहा था लेकिन उन्हें वापस लोटना पड़ा रशिया की सेफटी की वज़े इसकी जॉगरफी है क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा देश है इसकी जादातर जमीन पहाडों जंगलों और बर्फ से गिरी हुई है वाल्ड वार टू के वक्त नाजियों के रशिया पर हमले के बाद रशियान आर्मी उनसे लड़ी नहीं बलकि पीछे हटती गई क्योंकि वो जानती थी कि हिटलर की आर्मी उनके इतने बड़े देश को पार करते हुए जीत नहीं पाएगी बलकि इनके बहुत से सैनिक ठंड की वज़े से मर जाएंगे और नाजियों को पीछे हटना ही पड़ेगा और ऐसा हुआ भी इस वक्त रशिया दुनिया का दूसरा सबसे ताकतवर देश है और दुनिया के सबसे ज़्यादा परमाणू हतियार भी रशिया के पास है इसलिए इससे जीतना लगभग नामुमकिन है दुनिया के सबसे संकी तनाशा किम जौंग उनका देश है नौर्थ कोरिया इसकी दुश्मनी दुनिया के सबसे ताकतवर देशों से है फिर भी इस पर कोई भी देश हमला क्यों नहीं करता इसकी वज़े है इस देश का दम नौर्थ कोरिया में भी काफी दम है नौर्थ कोरिया में 10 लाग से ज़ादा सैनिक, 4,200 टैंक्स, 222 अटैंक हेलिकॉप्टर से और तो और इस देश के पास है नूक्लियर वीपन्स जिन्हें चलाने में ये जरा भी देर नहीं सोचेगा और इतने सक्त कानून होने के बाद भी नौर्थ कोरिया की जन्ता अपने प्रेसिडेंट किम जॉंग उनको बहुत जादा मानती है इसलिए जन्ता का पूरा सपोर्ट भी किम जॉंग उनके पास है तो इस देश पर भी कबज़ा करना असान नहीं है नमबर 6 भूटान भूटान दुनिया के सबसे एकांत देशों में से एक है जो इंडिया के उत्तर में हिमाले पहाडों में बसा हुआ है इसकी आर्मी में केवल 6,000 सैनिक हैं और इसके पास एर फोर्ट भी नहीं है तो फिर इस पर कबज़ा करना इतना कठिन क्यों है ये दुनिया के उन चुनिंदा देशों में से एक है जिस पर कभी भी किसी भी देश ने कबज़ा नहीं किया सन 1700 में बिटिश इंपायर ने इस पर हमला किया था बेसिकली इन्हों ने जादतर देशों पर हमला किया था लेकिन भूटान पर कबज़ा करने में काम्याब नहीं हो पाय थे इस वक्त इस पर कबज़ा करना इसलिए impossible है क्योंकि इसमें हर जेगे पहाड ही पहाड है इसलिए इस पर टैंक्स का जाना तो impossible ही हो गया चोथा सबसे ताकतवर देश भी है ऐसे में भूटान पर किसी देश का कबजा करना impossible है इसराइल एक बहुत चोटा सा अरब देश है और अपने आस पास के सबी देशों से इसकी दुश्मनी भी है फिर भी अब तक इस पर कोई भी देश कबजा करने में काम्याब क्यों नहीं हो सका इसकी आर्मी में केवल एक लाख 76,000 सैनी की है लेकिन इस देश की हर आउरत को कम से कम दो साल और हर आदमी को कम से कम तीन साल आर्मी में रहना ही पड़ता है इसलिए इस देश के हर नागरिक के पस मिलिटरी ट्रेनिंग होती है इसके बाद दुनिया के सबसे अडवांस मिलिटरी डिफेंस सिस्टम डिवलप कर लिया है यानि ये देश एक सुरक्षा कवच से गिरा हुआ है इसमें कोई भी मिसाल इंटर नहीं हो सकती नमबर फॉर कैनेडा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है कैनेडा इसकी आर्मी में केवल 95,000 सैनी की है इससे अपनी सुरक्षा के लिए अपनी आर्मी की जरुरत नहीं पड़ती बलकि ये देश बहुत ही बड़ा है और यहां के जंगलों और बरफिले मौसम की वज़े से इसे जीतना दुश्मन के बस की बात नहीं है दूसरी बात है इसका पडोसी देश अमेरिका जो कि दुनिया के सबसे ताकतवर देश भी है जिससे कैनेडा के काफी अच्छे रिष्टे हैं इसलिए अगर कोई देश कैनेडा पर हमला करता है तो उसे अमेरिका से भीड़ना पड़ेगा स्वीड़लेंड के डिफरन सिस्टम के बारे में मैंने आपको एक वीडियो में काफी डिडियल में बताया है आप उपर कार्ड पर क्लिक कर गए उस वीडियो को देख सकते हैं दुनिया के सबसे पीसफुल और खुबसूरत देशों में से एक स्वीड़लेंड पर हमला करना भी इसकी जोगरफी की वज़े से काफी मुश्किल है स्वीड़लेंड की आर्मी छोटी है इसमें एक लाख पचास हजार सैनिक और 156 एर क्राफ्ट हैं लेकिन इन से लड़ने के लिए दुश्मन को ऐल्पस के पहाड़ों पर जाना होगा और इन पहाड़ों के बरफीले मौसम में लड़ना किसी भी आर्मी के लिए काफी कठिन होता है और इन पहाड़ों में लड़ने की आधत स्विट्जरलेंड के आर्मी को तो है ही दूसरी सबसे बड़ी बात है स्विट्जरलेंड के दोस्त इसके सारे पढ़ोसी देश ताकतवर हैं और इसके दोस्त भी हैं जैसे जर्मनी, फ्रांस और इटली तो किसी भी हमलावर देश को पहले इन देशों से निपटना पड़ेगा नमबर टू, इंडिया इंडिया से जीतना भी काफी मुश्किल है, इसकी वज़े है इंडिया की जोग्राफी और इसकी आर्मी इंडिया के पडोसी देश पाकिस्तान और चाइना काई बार हमला कर चुके हैं लेकिन वो अपने मकसद में काम्याब नहीं हो सके साई पाते, जोदालाख सैनिक एक हजार सास्सु पच्छासी फाइटर प्लेंस, सोला हजार लैंड आर्मी वेहिकल्स और बहुत सारे वीपनस अब बात करते हैं जोग्रफी की इंडिया का उत्तर का जादातर भाग हिमाले से गिरा हुआ है जो कि दुनिया के सबसे उचे पहाड है इन खतरनाक पहाडों में रहती है इंडियान आर्मी तो दुश्मन देश के उत्तर से आने के चांस नहीं है और दक्षिडी इलाके को मिला कर इंडिया तीन तरफ से समुद्र से गिरा हुआ है तो दोसों से दाधा शिप्स, नूकलियर अटैक कर सकने वाली सबमरीन्स और एरक्राफ्ट केरियर्स वाली नेवी से जीतना लगबग नामुम्किन है दुनिया का सबसे ताकतवर देश उपर से दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश इसकी आरमी में लगबग 14,00,000 सैनिक और इनके पास है 7,000 से ज़दा नूकलियर वीपन्स इन में से दो का ये एक बार इस्तेमाल भी कर चुका है इस देश पर हमला करने लाइख ताकतवर कोई भी देश अमेरिकी महदूई में नहीं है और जो देश इस पर हमला करने के लाइख ताकतवर हैं वो इससे काफी दूर है और बीच में 1000 किलोमीटर के समंदर जिन में इसकी High Technology Advanced Submarines कहीं भी छुपी हो सकती है इसलिए इस देश पर हमला करके इससे जीतना लगभग नामुम्किन है World War 2 के बाद से ये दुनिया के सबसे ताकतवर देश है दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही ये थे दुनिया के टॉप 10 ऐसे देश जिनसे जीतना लगभग नामुम्किन है आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए तो फ्रेंज जैसे के आपने देखा वीडियो खत्म भी हो चुका है फस्ट अगल तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूं इस वीडियो पर इंडिया को नमर टू पोजिशन पर दिखाया गया था और इंडिया के दुश्मन देशों को भी पता है इंडिया कितना आगे नि बेन मुद्दे के उपर आपने देखा ये थे 10 ऐसे कंट्री जिनको खबजा करना ना मुंकिन है आपको बता देना चाहता हूं आपके पास वेपन भी अच्छा होना चाहिए मिलिटरी भी अच्छा होना चाहिए साथ साथ यही काफी नहीं है आपका जो जियोग्राफी है आपका जो जमीन है वो भी अच्छा होना चाहिए जैसे कि आप देख सकते हो क्या नडा स्विजर लैंड रॉसिया औस्ट्रेलिया इन देशों पर कोई भी देश हमला करेगा तो बाहर से आने बारे देशों के आर्मी के पास वो अकली नहीं रहेगा यार वहां पर कैसे लड़े और कहां पर मिलिटरी काम है उन तो उनको अइसा लगेगा कि दिन में वह अंदे है उनको आइसा फिलोगा लेकिन स्विजर लैंड के मिलिटरी को तो सब पता होगा ना तो वह लोग भून देंगे उन आतंग बादियों को तो आप सोची सकते होंगे ना जियो ग्र करेगा तो इंडिया के मिलिटरी उनको भूनी देंगे और जो बाहर से आने बाले जो बड़े-बड़े कंट्री है वो इंडिया को हमला भी नहीं कर सकते यार एक तरफ पूरा समुंदर है और दूसरी तरफ हिमाले है और उन हिमाले में उन समुंदर में लड़ने के लिए आर्मी, इंडियन मिलेटरी, इंडियन नेवी, इंडियन एरफोर्स ना इतना strongest है वो जगा पर अगर कोई भी हमला करे ना तो इंडिया धूल चठा देखा इसलिए इंडिया को भी कबजा करना ना मुंकिन है यार आप तो सोची सकते होंगे ना इधर चीन जैसे बड़े से द हमला नहीं करते है और आप शची सकते होंगे क्योंकि आज के टाइम ऑर इंडिया के पास इतना दम है धिकिन है। अगर अगर तो इंडिया क्या करेगा वो इंडिया दिखा देगा यार तो आपने देखा होप आपको यह वीडियो में मजा आया होगा और कुछ ना कुछ नौलेज मिल गया होगा यार तो चलिए दोस्तो आज के लिए इतना ही होप आप यह वीडियो में मज़े किये होंगे अगर मज़े की होंगे तो शियर जरूर करना आयार तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बावाई, टेक क्यार, लव यू आल, जै नेपाल, जै हिंद